नमस्कार, स्पोर्स टॉक में आपके एक बार फिर से स्वागत है, आप बता दें कि आज हमारे सेग्मेंट में हम बात करें कि भारती क्रिकेट टीम जो है किस तरीके से कौन से रणिती का इस्तेमाल करें जिससे की वर्ल्ड कप में उन्हें जबर्दस सफलता मिलती भी नजर जैसा कि आपको मालूमी है कि एक बड़ी इमारत खड़ी करने के लिए जिस तरीके से एक मजबूत नियू की जरूरत होती है, वैसी बड़ा स्कोर खड़ा करने के लिए या बड़े स्कोर का पीछा करने के लिए भी हमारे ओपनिंग जोड़ी का चलना बहत जरूरी है, हमन में जब हमारे मैचेस हुए वहाँ पर जब हम खेलने के लिए उत्रे अगेंस्ट पाकिस्तान अगेंस्ट न्यूजिलेंड दोनों मैचेस में हमारे ओपनिंग पेर जो है वो नहीं चले और उनके ना चलने की वज़ा से भारती टीमी खराब शुरुबात की वज़े से हम मुकाबले को गमा गया और वो दो मैचेस हारने वज़े से हम वर्ल्ल कप के ग्रूप स्टेट से ही बाहर हो गया उसके बाद आप देखें एशिया कप अभी हम दो ही मैच आदे सुपर फोर में और वही दोनों मैच कारण बन गए आपके एशिया का सारा बोज आप ओबनिंग पेर पर ही डाल दें बाकि मिड्ल ओटर के बलेबास तो भी कुछ करना पड़ेगा लेकिन अगर आपके मिड्ल ओटर के बलेबास बहुत जल्दी एक्स्पोज हो जाते हैं तो फिर परिशानिया बढ़ती वे नजर आ जाएंगे और इसलिए हम अर्ली स्टेज में मूव करती हैं और ऐसे में साउधानी बरतनी जरूरी होगी और पावर प्ले में अगर जैदर आप रन नहीं बनाते हैं तो विकेट भी ज्यादा ना गमाएं आप समने देखा होगा कि विराट आपके रोई शर्मा और केल राहुल की जोड़ी भी ओपन कर सकते हैं रोई विराट की जोड़ी भी ओपनिंग कर सकते हैं या खिया पता इस टीम अन्यमेंन का हो सकता है कि केल तो हम अंत तक फिनिश भी अच्छा तरीका से नहीं कर पाएं, क्योंकि आपको याद होगा कि लगबग जो पंदा सदस्य टीम चुनी गई है उस्ट्रेलिया में होने वाले वर्ल कप के लिए, उसमें से वही लगबग तीम आपकी एश्या कप में भी है, वही टीम अगर आप देखेंगे तो यह खेलती भी नज़र आने वाली है, पिछली बार भी खेलती वर्ल कप में, युवेई में, और इस बार भी वही टीम लगबग नज़र आ रही है, और खास करके जब प्लेंग 11 की चर्चा हो दी है, उसमें जो टॉप 6 होगा, लगबग टॉप 6 आपका वही है, जो टॉप 6 पिछली बार वर्ल कप में था, या यूँ कहलें कि जो एश्या कप में था, दो मैचेद आप इश्या कप में हारे आप फाइनल तक नहीं पहुँच पाया, तो सबसे बड़ा सवाल यही है, गेनबाजों की मोमिका आप अपनी अलग होगी, बलेबाजों की मोमिका अपनी अलग होगी, हर खिलाडी की अपनी अपने इंडिविज्यल प्रिलियंस जो है वो देखना, दिखाने की जरूरत होगी, लेकिन ओपनिंग की जहां तक बात है, बार बार इस पोस्ट आप में इस बात को कहा है, की ओबनिंग पेयर का चलना जरूरी है, हमने कभी भी इस बात की चर्चा नहीं, कि आपको याद होगा, पाकिस्तान ये हिलाप में राहूल और रोही तीन, दोनों ने मिलकर के जो शुरुबात दी थी, उसके बाद कभी किसी ने सवाल नहीं उठाया, लेकिन एक अच्छे शुरुबात देने की बात की ते, वहाँ पर भारत ने एक अच्छे शुरुबात की दी पावर प्ले, उसके बाद पर कैपितलाइज करते हैं, हमने 180 के आसपास का स्कोर भी खड़ा कर लिया था, अभी भी हम ये बार-बार कहते हैं, सपोस्टो का मानना है कि आप कभी भी अपने ओपनर से 50 के दिमांड मत कीजिए, आ जाता है अच्छी चीज़ लेकिन एक चीज़ का दो डिमांड किया जा सकता और वो है, कि आप दोनों अगर दो ओपनिंग पेर जो है हमारा, अगर वो दोनों बल्लिबास मिल करके 36 गंदों में से ठारा ठारा खेलते हैं, या आपसी बे अगर बांट लेते हैं बाल्स को, तो स्ट्राइकरेट उनका एटलिस 170 के 175 के आसपास होना चाहिए, जो कि रोई श्रमाने एक दो मैचेश में दिखाया भी है, तो होच सकता कि 6 में अगर आपने 60 मना दिये, 50 मना दिये, अगर एक ही बिकेट गिरा हुआ है, तो एक ओपनर को कुशिश करने चाहिए, कि वो मैच को 10 में, 12 में वड़ते ले करके जाए, और जो दोनों ओपनर हैं, इन दोनों ओपनर को मिल करके एक बहतर शुरुबात देना होगा, ताकि उसके बाद जो वाले बाजी, जैसे नमबर 3 अगर विराट को लिया आते हैं, उनके पास मौका होगा, इनिक को बिल्ड करने का, उसके बाद स्ट्राइक रेट बहतर करना है, जैसे विराट ने करके दिखाया भी है, तो यह सबसे बड़ी भूमिका होने वाली है, ओपनर्स की, क्योंकि हमने यह देखा है, कि हम 50 की डिमान कर लेते हैं, हम सटक की डिमान कर लेते हैं, लेकिन कोई इस बात की चर्चा नहीं कर रहा है, कि आप वो 50 तक नहीं चाहिए, आपको ओपनिंग पेर से एक अच्छे रन की खुआईश होनी चाहिए, क्योंकि इतने सारे प्रियोग रोईश्रमा ने कर लिए, काफी चीज़ें देखी गए, कि गई टीम शायद ऐसा लगागी, पहले सेलेक्ट कर लिया गया था, बार ने प्रियोग किया गया है, और उसमें कई सारे प्लियर्स आए, आपने पंद से भी ओपनिंग कर लिया, सुरिया से भी ओपनिंग आपने कर लिया, क्योंकि आप सब को याद होगा कैसे UAE में पाकिस्तान के खिलाप में शुरू में हमारे ओपनर्स निपट गए और हमारी जो सिती है खराब होती हुए नजर आई और इसलिए हम भी उमीद करेंगे कि हमारे ओपनर्स शुरू में निकोशियेट कर लें अगर गेंदे जाए मूव कर रही है तो बहुत जरूरी नहीं है कि 6 में 60 भी बना करके आप काम चला सकते हैं लेकिन उस समय आपको अपना विकेट का नुकसान नहीं करवना होगा तरवा परस में मिलोडर के बले बाजो के जब आप दही अलग हो जाती है लेकिन ओपनिंग पहली बात है जो नियू खड़ा करना है बड़े स्कूर के लिए उसके लिए जरूरी यह होगा कि रोहित और रहुल की जोड़ी है या रोहित विराट की जोड़ी जो है वो एक बहतर रन बस बन जाने चाहिए क्या आप सोचते हैं आपकी राय क्या है हमारा यह मानना है कि ओपनिंग जोड़ी के चलना बहुत ज़रूरी होगा अगर भारत को हर मैच में जीत हासिल करनी है भारत के एक अच्छे स्कूर्ट तक पहुंचना है या एक बड़े टोटल का पीछा क करना है तो आप कॉमेंट करें बताएं कि वीडियो को लाइक कीजिए कि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लिजिएगा